उसके दुस्तो एक और चीज को अप लोग करना है hidden network को yes करना है अप लोग कुछ इस्तरीक एक warning भी आ जाएगा उसके आप लोग कुछ भी नहीं करना normally आप लोग करना क्या है yes normally आप लोग करना क्या है शिफ कर देना है जैसी शिफ कर लोग यह connect हो जाएगा थोड़ा से वेट कर लेना है देख सकते हैं कि यह hidden network connected हो चुका है दोस्तो आज का वीडियो का पर ज्यादा interesting है उन लोग के लिए जो एटल extreme यूज करते हैं या कोई भी ब्रांड का रॉटर यूज करते हैं सभी में यह feature आ जाता है hidden network का वाट मैं आप लोग को इस वीडियो में बतलाने वाला हूं वह सिर्फ और सिर्फ एटल extreme में जो आता है जिक्सेल कंपनी का रॉटर उस पर अगर आप लोग को पास jetty का रॉटर है तो कुछ similar सा ही जो फीचर आ जाता है इसे कैसी इनेबल करना है और इसके क्या benefits सब इस आएगा क्योंकि दॉस्तों यह hidden network होता है आप लोग किसी के साथ share नहीं करना चाहते हो या फिर आप लोग जो है secretly अपने घर में रॉटर यूज करते हो या फिर आप लोग किसी फ्रेंड सरकलें बोल कर रखे हो कि रॉटर ख्राब हो गया है और आप लोग जो है रॉटर आ यह सारा चीज जो है इस वीडियो में आप लोग को बतलाने वाला हूं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहां पर देख सकते हैं कि 8 लेक्स्ट्रीम से मेरा डिश्टॉप कनेक्टेड है कोई भी ब्राजर का लोग को ओपिन कर लेना है उसमें टैप करना है 192.168. यहां पर यूजर नेम और पासफर्ट मांगा जाएगा जीकशल कंप्रीनी का रॉटर लगा हूँआ है और इसका लगिन का यूजर नेम और पासफर्ट अड Cord legislator में उत्हाँ रखना है आप लोग को पासफर्ट में अडमिन टैप कर देना है उसके लोगिन कर देना है उसके इस तरीकिये का पेज आज आएगा आप लोग करना का नेटवर्क पे आजाना है यहाँ पर दिखे का 2.4 GHz तो मैं अब यह आप लोग को टेस्टिंग करके जो दिखला रहा हूं वो 2.4 GHz पर दिखला रहा हूं अगर 5 GHz को भी आप लोग हाइट करते हो तो सेम प्रोसेस को फॉलो करना है तो यहाँ पर जो डिफल्ट है एक 2.4 GHz और 5 GHz जो ऑन रहता है अगर आप लोग उसको हाइट करना चाहते हैं तो नॉर्मल यहाँ से हाइट कर सकते हो बट मैं आप लोग को जो है अलग से हाइट करके दिखलाता हूँ मोर अपी में आ जाना है और यहाँ पर 3 और 2.4 GHz को आप लोग को आउन कर सकते हो तो यहाँ पर सबसे एक नवर पर आप लोग देख सकते हैं जो SSID का मैंने नाम चेंज कर रखा हुआ इसके modify पर क्लिक कर रहा हूँ और इसे enable कर रहा हूँ टिक लागा के और इसका नाम जो मैं ध्रमी रहने देता हूँ और आप लोग को नीचे में दिखेगा hide SSID इस पर टिक लगा देना है और इसे कैसी यूज करना ये भी मैं आप लोगों सिख लाओंगा और यहां पर password मैं आप लोगों दिखला देता हूँ एक दू तीन और आप लोग को करना क्या है OK कर देना है आप लोग को अपने पून के स्कृन में पर लिए चलता हूँ और आप लोगों को है कैसे कलेक्ट करने आप लोग को आति हम सबसे नीचे स्कृलिय इस पर क्लिक कर लेना हूआ और जो भी नाम रखा था आप लोग ने hidden network का वो नाम यहाँ पर डाल देना है मैंने धरम रखा था तो मैंने same spilling आप लोग को ध्यान रखना है और अगर caps डाला है आप लोग ने तो caps करके ही आप लोग को यूज करना है और password मुझे याद है एर टेल at the rate 123 पाइम धर्लोग को करना है कि अब लोग कुछ इसतरी के का बारनींग भी आजाएगा उसके आप लोग कुछ भी नहीं करना pan luggage आ नार्मिश करणा करना क्या है एस कर देना है इस ही हीर लोग चरे यह कि थोड़ा सा बेट कर लेना है од प та झाल देक सकते हैं यह hidden network connected हो चुका है और यहाँ पर दुस्तों अगर मैं इस effort करता हूँ तो यहाँ पर यह पर esse менее करेगा यह मैं दिखेभाता हूँ यह connected हो चुका है और internet proper work भी करेगा जब लोग को दिखुला देता हूँ ड़िखकें work कर रहा है internet दख सकते हैं तो फॉर्गेट करने के बाद दोस्तों अब भी तो दिख रहा हुगा कि यह आप फ्रॉस्व नहीं कर रहा है अगर आपर लोग प्रॉस्ट करने जाओ गोगे तो यह कनेक्ट नहीं होगा पास्टर में डाला और यह कनेक्ट नहीं होगा और कुछ दिर में यह आप सो करना भी हट जाता है यह सो भी नहीं करेगा क्यूंकि अब जिसेंटली फोन से कनेक्टेट हुआ है तो इस कारण से जो है यह सो कर रहा है देख सकते हैं कनेक्ट फेल्ड यह कनेक्ट भी नहीं होगा और बहुत इजी तरीके से आप लोग यूज कर सकते हो तो आप लोग दिखेगा यहां पर कि यह हट चुका है धरम जो लिखा हुआ जो नेट्वर्क था अबलेबल से हट गया है तो होता क्या है कि थोड़ा दरे अन करने के बाद जो है कि आप करते हो करते रहता हूं आ धारम नाम येट्वर्क पासवड था एट來了 एट लेट दर एट बन टू थरी और हीडिन नेटवर्क आन था देख सकते हैं वापस से किनेक्टेट हो चुका है और अबलेबेन नेटवर्क में नहीं आ रहा है तो मैं करके रहा हूं वापस से फॉर्गेट करके आप लोगों दिखला देता हूं देख सकते हैं यहेसी फॉर्गेट किया यहां से हट गया है और यह नीचे में आना फूचर्ट हो गया है जो थुर्ट हो चुका है अभी तो आप लोगों ने देखा कि hidden network को कैसे use करना है और काफी अच्छा work करता है और steps जो मैंने आप लोगों को साथ share किया वो काफी जैदा easy है तो सवाच के वीडियो पसंद आया तो इसे like कर दें अगर इसे related को भी question पूछ नहीं हो तो नीचे comment सिक्षन में comment क कर सकते हैं अगर future audio videos देखना चाहते हैं इस तरीकी के तो मैं यह चनल को जरू सब्सक्राब कर दें थैंक्स वर वाचिंग ध्रम CSC